आप देख रहे हैं Diler Purvanchal, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। आज हम आपको इस वीडियो में अम्बेडकरनगर जिले के पूर्व सांसद राकेश पाण्डेय के बारे में आप सभी को बताएंगे। राकेश पाण्डेय का जन्म 14 अगस्त उन्नीस सौ बावन को कोटवा मोहम्मदपुर अम्बेडकरनगर जिले में हुआ। इनके पिता का नाम स्वर्गीय जगमोहन पांडे और माता का नाम रघुराजी देवी है। राकेश पाण्डेय ने मंजू पांडे से विवाह किया, जिनसे इनके दो पुत्र हुए। इनके एक पुत्र का नाम रितेश पांडे और दूसरे पुत्र का नाम आशीष पांडे है। अगर राकेश पाण्डेय के राजनीतिक सफ़र की बात की जाए तो पहली बार 2002 में समाजवादी पार्टी के टिकट से अम्बेडकरनगर की जलालपुर विधानसभा से राकेश पाण्डेय चुनाव मैदान में उतरे। इस चुनाव में राकेश पाण्डेय ने सपा से जीत दर्ज करके वह विधायक बनकर विधानसभा पहुंचे। इसके बाद 2007 में राकेश पाण्डेय को चुनाव में हार का सामना करना पड़ा। इसके बाद राकेश पाण्डेय बहुजन समाज पार्टी में शामिल हो गए और 2009 लोकसभा चुनाव में राकेश पाण्डेय अम्बेडकरनगर जिले से चुनाव मैदान में उतरे। 2009 लोकसभा चुनाव में राकेश पाण्डेय ने बसपा से शानदार जीत की दर्ज किया और वह अम्बेडकरनगर के सांसद चुने गए। आपको बता दें कि राकेश पाण्डेय यूपी के बाहुबली नेता, पूर्व विधायक Pawan pandey और बाहुबली kakku pandey के बड़े भाई हैं। अम्बेडकरनगर जिले में बाहुबली पांडे परिवार का बड़ा दबदबा है। आज भी जिले में इनकी ही हुकूमत चलती है। आपको बता दें कि बाहुबली Pawan pandey यूपी के बड़े बाहुबली नेता हैं। 2009 में चुनाव जीतने के बाद राकेश पाण्डेय 2014 के लोकसभा चुनाव मैदान में उतरे, लेकिन इस चुनाव में मोदी के प्रचंड लहर में राकेश पाण्डेय को चुनाव में हार का सामना करना पड़ा। राकेश पाण्डेय यूपी के बड़े कारोबारी हैं, उनका बड़ा व्यापार है। राकेश पाण्डेय का पुत्र रितेश पांडे उनकी राजनीतिक विरासत को संभाल रहा है। उनका पुत्र रितेश पांडे अम्बेडकरनगर जिले से पूर्व विधायक रह चुका है और वह वर्तमान में अम्बेडकरनगर से बसपा का सांसद है। 2019 लोकसभा चुनाव में राकेश पाण्डेय ने अपनी जगह अपने पुत्र रितेश पांडे को चुनाव मैदान में उतारा और अपने दम पर राकेश पाण्डेय ने मोदी के प्रचंड लहर में अपने पुत्र को चुनाव में जिताकर सांसद बनवा दिया। पूर्व सांसद राकेश पाण्डेय अम्बेडकरनगर जिले में काफ़ी लोकप्रिय हैं और उनका बड़ा दबदबा है। ये रहे अम्बेडकरनगर जिले से पूर्व सांसद राकेश पाण्डेय। आपको ये वीडियो कैसा लगा आप लोग हमें ज़रूर बताएं। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल Diler Purvanchal को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।